पूरे परिवार के साथ पूरे विदीविदान के साथ पूजा कि भारत की कप्तान रोहिश शर्मा तीट्वेंटी वर्लकप के लिए आस्ट्रेलिया रवाना होने से पहले सिद्धी विनायक मंदिर में अपनी पत्नी और अपनी बेटी के साथ पहुँचे थे जहां उन्होंने अपनी बेटी को कंधे पे बठाया हुआ था और हाँ जोड़कर भगवान की पूजा की ये बात तो हर कोई जानता है कि इतने एहम से पहले मंदिर जाने का क्या मतलब है इसमें कोई दोराय नहीं कि रोहिष शर्मा ने विश्व कब जीतने की ही प्रातना की होगी भारत ने अपना पहला और आकरी टीट्वेंडी वर्ल्ड कब की राजचाहात लगती है अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें और फ्रिकेट से जुड़ी अन्य जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें